प्रशन के रहे हैं दोस्तों यहाँ पे देखिए मैट्रिक्स दिया गया है लिखा है प्रशन पहले पढ़िए उपर दिये गए आभी हुमें X के अस्थान पर कौन सी संख्या है यानि कि कौन सी संख्या आएगी आपको बताना है X कहा है यहाँ पे यहाँ पे कभी-कभी प्र पूछा जाता है प्रेशन आचा एक चीन पर कौन सी संख्या आएगी ठीक है तो यह क्या होता है missing number से related प्रेशन होता है तो इसे आप कैसे solve करेंगे दोस्तों तो पहले तो हम देखेंगे दोस्तों यहाँ पे 3 और 7 को मिला के कैसे 370 लिखा है 2 और 6 को मिला के कैसे 224 लिखा है एक और यहाँ पे जो आपका x को मिला के कैसे 730 आएगा ठीक है तो x के जगा पे कौन सी संख्या होगी यही हमें बताना है तो दोस्तों इस टाइप के प्रेशन कभी भी आए तो आप दो तरह से solve कर सकते हैं या तो आप ऐसे भी सोच सकते थे कि आप यहाँ पे 3 और 1 को मिला के 2 लाएं या 7 और x को मिला के 6 लाएं और 370 दोस्तों 370 और 730 को मिला के हम 224 लाएं यह चीज हो सकता है लेकिन ऐसे आपका नहीं आएगा आपका आएगा कैसे दोस्तो तीन और साथ को मिला के हमें क्या लाना है तीन सो सत्तर तो तीन और साथ को दोस्तो गुला भी करेंगे तो नहीं आएगा अगर जो दोस्तो हम तीन का क्यूब कर दे तो कितना हो जाएगा दो 300 दोस्तो 43 और 27 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा दोस्तो 370 हो जाएगा क्या हो जाएगा दोस्तो 343 और आप कितना जोड़ेंगे दोस्तो 347 जोड़ेंगे 370 और 370 आपका एक हाँ दिया है बीच में दिया हुआ है तो यह क्या किया क्यूब किया आगे भी देखेंगे दोस तो 6 का cube करेंगे तो 36, 36, 36 है 216, 216 और 8, क्या जोड़ेंगे दोस्तों, 216 और 8 जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, 224 हो जाएगा, क्या हो जाएगा, 224, जोड़ भी सकते हैं, 864 और 14 का 4, हासिल 1, 1, 1, 2, 2, 224 यहां पे भी दिया हुआ है, अब आगे भी यही परक्रिया अपनाएंगे, तो आगे यह परक्रिया अपनाएंगे, तो एक का दोस्तों cube करेंगे, तो क्या हो जाएगा, एक ही होगा, और इस हाँ पे कौन सी संख्या रख दें, कि जोड़ने पर 730 हो जाए, तो हम क्या करेंगे, एक का cube है, तो यह इसमें से घटा लेंगे, 730 में से, तो क्या हो जाएगा दोस्तों, 729 हो जाएगा, और 729 किसका cube होता है, दोस्तों, 9 का cube होता है, 729 किसका है, 9 का cube, 9, 81, 729, और एक का cube जोड़ने तो एक ही हो जाएगा, 929 हो जाएगा, दोस्तों, 9 का cube क्या होता है, 729 होता है, ठीक है, और एक का cube एक ही होता है, 729 और एक जो में तो आपका option number C क्या हो जाएगा सही हो जाएगा इस परकार के दोस्तो प्रेशन है तो आप ऐसे solve करेंगे जब दोस्तो संख्या हो छोटी छोटी संख्या हो बीच में बड़ी संख्या लिख दे तो इस प्वायर करता है या तो Q करता है तो इस टाइब के प्रेशन है दोस्तो आप ऐसे solve कर लेंगे मैं उम्मीद करता हूँ दोस्तो आप इस प्रेशन को भी एकदाम अच्छे से समझ गया होंगे